गुड मॉर्निंग बच्चे, कैसे हो आप लोग बेटा? फ्लूइड चैप्टर चल रहा है, वीडियो पे वीडियो आ रहे हैं। अब आज की वीडियो में सोचोगे सर आज क्या आप परेशान करने वाले हो, किस टॉपिक के साथ? आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आपको परेशान करूंगा। टॉपिक का नाम बहुत अच्छा है, टॉपिक को करें Stokes theorem. This topic is called Stokes theorem. आप बोलोगे ये Stoke's Theorem क्या है? सुनो, Stokes Theorem के बारे में बताया जाता बेटा, ये एक ऐसा थ्योरम है जो विस्कस फोर्स के बारे में बताता है। इसके बारे में कहा जाता है कि मान लो आपके पास कोई भी एक विस्कस लिक्विड है, आपके पास कोई भी एक विस्कस लिक्विड है और उस विस्कस लिक्विड में अगर कोई भी स्फेरिकल बॉडी है, जो शर्त यह है विस्कस Stokes Theorem का सबसे बड़ा शर्त कि ये सिर्फ स्फेरिकल बॉडी के लिए लगता है। तो इन्होंने क्या कहा कि मान लो स्फेरिकल बॉडी नीचे की तरफ आएगी तो आपको पता है ना डूबेगी। मान लो स्फेरिकल बॉडी डूब रही है किसमें? विस्कस लिक्विड में। और आपको पता है ये बात अच्छे से कि विस्कस लिक्विड में कोई भी चीज चलती है तो एक विस्कस फोर्स होता है जो उसके मूवमेंट का अपोज करता है। अगर आप विस्कस लिक्विड में हो तो, तो क्या होगा, जैसे वो डूबेगी नीचे तो एक विस्कस फोर्स ऊपर काम करेगा। विस्कस फोर्स क्या होता है? हमेशा विस्कस लिक्विड में लगता है जो आपके मूवमेंट का हमेशा अपोज करता है, ऑलवेज अपोज। तो क्या बोला गया कि जब स्फेरिकल बॉडी होगी, जब उसमें विस्कस फोर्स काम करेगा तो वो जो विस्कस फोर्स होगा किस पे? जो स्फेरिकल बॉडी है, जो स्फेरिकल बॉडी डूब रही है, जो स्फेरिकल बॉडी डूबती हुई आ रही है नीचे, तो उस पे जो विस्कस फोर्स काम करेगा कौन लगाएगा? विस्कस लिक्विड लगाएगा। वो विस्कस फोर्स देखो किन किन चीजों पे डिपेंड करेगा। उन्होंने बताया एक तो डिपेंड करेगा लिक्विड के कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पे, दूसरा डिपेंड करेगा बॉडी के रेडियस पे, आर क्या है? रेडियस ऑफ बॉडी, और तीसरा फैक्टर है बॉडी की वेलोसिटी। ये क्या है? रेडियस, किसका रेडियस? Of body. We क्या है? वेलोसिटी, किसकी? बॉडी की। ये तो जानते हो क्या है? कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, किसका? लिक्विड का। ये तो लिक्विड का होता है, बॉडी का थोड़ी होता है। तो क्या बताया, क्या बताया, क्या बताया स्टोक ने कि जब फ्लो करेगा, जब कोई भी स्फेरिकल बॉडी, इनकी शर्त थी स्फेरिकल बॉडी, जब स्फेरिकल बॉडी में कोई भी बॉडी डूबती है, नीचे की तरफ जाती है, तो उस पर एक विस्कस फोर्स काम करेगा, करेगा ही करेगा, क्योंकि वो तो रोकने की कोशिश करेगा। वो विस्कस फोर्स बेटा एक तो लिक्विड की विस्कोसिटी पे डिपेंड करेगा, बॉडी के रेडियस पे डिपेंड करेगा, और जो बॉडी की वेलोसिटी है जिससे वो डूब रहा है उस पर डिपेंड करेगा। अब सुनो ध्यान से, अब इसको डिराइव करना है इस फॉर्मूले को। अभी तो मैंने ये बताया कि किन किन फैक्टर पे डिपेंड करेगा, बट मुझे इसका फॉर्मूला बनाना है तो वो डायमेंशनल मेथड से बनाया जाता है। तो सबसे पहले क्या करोगे, viscous force is depending on viscosity, रेडियस ऑफ बॉडी और वेलोसिटी। और डायमेंशन मेथड से पूछता है, डायमेंशन मेथड में क्या करते हैं, जिस जिस पे वो डिपेंड कर रहा है उसके ऊपर एक डायमेंशन बिठा देते हैं। ये पढ़ना था सेकंड चैप्टर में, इसे हम एबीसी कह रहे हैं, हमने सबके ऊपर उसका डायमेंशन बिठा दिया, राइट। क्या बिठा दिया? डायमेंशन। अब डायमेंशन बिठाने का, डायमेंशन किसके ऊपर बिठाते हैं? जिस पे वो डिपेंड कर रहा है, जिन जिन फैक्टर पे डिपेंड कर रहा है, कौन? फोर्स, उसके ऊपर बिठाना है, ना कि फोर्स के ऊपर। फोर्स के ऊपर नहीं बिठाना है, जिस पे डिपेंड कर रहा है उस पे। फिर आपको पता है जब आप हटाओगे प्रोपोर्शनल तो एक कांस्टेंट आ जाएगा, के ए रेडियस का बी, we का पावर सी। ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर वन हो गया, राइट। अब क्या करेंगे, अब डायमेंशन फॉर्मूला में क्या होता है पता है आपको? अब सबका डायमेंशन फॉर्मूला पुट किया जाता है। फोर्स का पुट करो M L T minus two, force का तो आपने पढ़ा ही था पहले से। फिर उधर कांस्टेंट, कांस्टेंट का होता नहीं है। अब कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, इसका भी फॉर्मूला याद होना चाहिए, डायमेंशन फॉर्मूला नहीं है तो याद कर लो, M L minus one T minus one का डायमेंशन ऊपर ए। अगला टर्म है रेडियस, रेडियस मतलब लेंथ, लेंथ का डायमेंशन फॉर्मूला बी। अगला टर्म वेलोसिटी, वेलोसिटी का एल टी माइनस वन, इसका पावर। क्या किया मैंने? Left side and right side सभी का डायमेंशन फॉर्मूला पुट कर। फिर M L T minus two is equal to, उधर आ जाओ राइट साइड, तो एम जितने एल है दो दो जगह है, तीन जगह है, सबको एक जगह पावर करो। एल का पावर देखो यहाँ minus A minus one into A, यहाँ भी एल का पावर बी, वही पावर यानी डायमेंशन, यहाँ एल का पावर सी। अब टी के भी कई पावर है, टी का पावर यहाँ भी है, टी का पावर यहाँ भी है, डायमेंशन मतलब एक जगह करो तो टी का पावर हो गया minus one into A minus A, और यहाँ हो गया माइनस सी। क्या किया मैंने, पहले किस पे किस पे डिपेंड कर रहा है वो लिखा, उसके ऊपर डायमेंशन बिठाया, उसके ऊपर क्या बिठा दिया देखो डायमेंशन। उसके बाद क्या किया बेटा, इक्वेशन वन कांस्टेंट बनाकर, फिर क्या किया मैंने, सबका डायमेंशन फॉर्मूला लिख दिया, फोर्स का लिख दिया, कांस्टेंट का तो होता नहीं है, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का लिख दिया, रेडियस का लिख दिया, वेलोसिटी का लिख दिया। इधर मास का डायमेंशन अलग, एल कई जगह था, यहां भी था, यहां भी था, यहां भी था, बेस एक बना के सबके पावर को इकट्ठा कर दिया ऐड करके, टी का पावर यहां भी था, यहां भी था, एक जगह कर। फिर मैथ में आप जानते हो जब बेस सेम होते हैं तो पावर भी सेम हो जाते हैं डायमेंशन। तो इधर एम का वन है, इधर भी एम का, यहाँ एम का ए है, इधर राइट साइड में एम का ए है, इधर वन है, तो A is equal to one, ये निकल के आ गया। क्या निकल के आ गया बेटा, देखो ए निकल के आ गया, ए is equal to. अब बताओ इधर एल का क्या है, देखो जरा ध्यान से, Minus A plus B plus C, और लेफ्ट साइड में एल का कितना है वन, अगला क्वेश्चन ये बन गया। इधर टी का क्या है पावर बताओ, माइनस ए माइनस सी, इधर टी का क्या है माइनस टू, अगला क्वेश्चन ये बन गया। अभी मैंने क्या किया पता चल गया होगा, मैंने सभी के डायमेंशन को इक्वेट कर दिया। उसके बाद ए तो आ ही चुका है, ए तो ऑलरेडी आपका आ चुका है वन। अब ए की वैल्यू यहाँ पुट कर दो इसमें, तो देखो सी भी आ जाएगा। तो अगर ए की वैल्यू पुट करते हो यहाँ क्या माइनस वन, तो देखो minus one minus C is equal to minus two, इधर जाके सी भी देखो वन आ गया, लीजिए सी भी आ गया वन, ए भी आ गया, सी भी आ गया। अब ए भी पता है सी भी पता है, यहाँ रख दो बेटा ए और सी की वैल्यू रखो जरा जल्दी से। ए कितना है वन, तो माइनस वन, बी नहीं पता, सी कितना है one is equal to one, ये कट गया तो बी भी देखो वन आ गया। यानी कि हमने आपस में सॉल्व करके ए बी और सी की वैल्यू निकाल दी। यही तो होता है डायमेंशन फॉर्मूला में, फोर्स निकालना है इन पे डिपेंड कर रहा है, तीनों को लिखेंगे उसके ऊपर डायमेंशन बिठा देंगे, फिर हटाएंगे तो एक कांस्टेंट आ जाएगा, फिर दोनों साइड क्या पुट करेंगे dimensional formula, dimension formula put कर देंगे। डायमेंशन फॉर्मूला पुट करने के बाद क्या करेंगे बेटा, डायमेंशन फॉर्मूला जैसे ही पुट करेंगे तो उसके बाद हम इक्वेट कर देंगे। मास का डायमेंशन ए, एल के कई डायमेंशन है, माइनस ए है, यहाँ बी है, यहाँ सी है, एक जगह कर दिया। टी का डायमेंशन यहाँ भी है माइनस ए माइनस सी, एक जगह कर दिया। फिर दोनों साइड जब बेस सेम होता है तो पावर्स भी सेम हो जाते हैं, डायमेंशन भी सेम, एम का ए एम का वन, एल का minus A plus B plus C इधर वन, टी का माइनस ए माइनस सी इधर माइनस टू, तीन इक्वेशन बना, आपस में सॉल्व करके ए बी सी निकाल दिया। हमें ए बी सी तो चाहिए नहीं, हमें तो चाहिए था फोर्स का फॉर्मूला। तो अब क्या करेंगे बेटा, जब हमने ए बी सी निकाल दिया तो ए बी सी निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, पुट करेंगे किसको, ए को, बी को एंड सी को, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। क्योंकि फोर्स का इक्वेशन तो यहां था ना, मेरा तो मकसद ए बी सी निकालना था, टारगेट वो निकाल दिया मैंने जो हमने एज्यूम किया था डायमेंशन सबका। रखो विस्कस फोर्स कांस्टेंट, ईटा का पावर ए, ए है वन, are का पावर बी ये है वन, बी का पावर सी ये है वन, सब तो वन ही है, वन वन वन। तो क्या आ गया लास्ट में विस्कस फोर्स बेटा, constant eta radius into velocity. और ये जो कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट की वैल्यू एक्सपेरिमेंट के थ्रू निकाला जाता है। कांस्टेंट जो अचानक टपकता है ना, वो साइंटिस्ट कई एक्सपेरिमेंट को अलग-अलग डाटा पे परफॉर्म करके निकालते हैं। तो इस कांस्टेंट की वैल्यू लास्ट में उन्होंने बता दिया स्टोक ने सिक्स पाई, बाकी ईटा आर यस। ये जो फॉर्मूला है इसी को कहते हैं विस्कस फोर्स का फॉर्मूला, स्टोक्स का फॉर्मूला। लेकिन मेन बात यह है, ये फॉर्मूला सिर्फ और सिर्फ स्फेरिकल बॉडी के लिए बनाया, तभी तो रेडियस आ रहा है।
तो स्टोक ने बताया अगर सिर्फ जैसे विस्कस फोर्स का फॉर्मूला तो हमने पिछली क्लास में नहीं पढ़ाया था, minus eta A D V by D X, हाँ पढ़ाया था, ये भी तो विस्कस फोर्स है, लेकिन ये कब लगाते हैं, जब जरूरत इस हिसाब से होती है। तो लेयर के बीच में होना चाहिए, थिकनेस होनी चाहिए, एरिया ऑफ लेयर होना चाहिए, वेलोसिटी में डिफरेंस होना चाहिए दो लेयर के बीच में, वहां ये विस्कस फोर्स होता है दो लेयर के बीच में जो अपोज करता है। बट यही विस्कस फोर्स अगर स्फेरिकल बॉडी के लिए है और वो विस्कस लिक्विड में डूब रहा है, फॉलिंग है, नीचे की तरफ आ रहा है, तब ये विस्कस फोर्स चलता है, ये नहीं चलता, ये वाला चलता है। तो याद रखना, डिराइव कैसे करेंगे बेटा, कौन से थ्योरम, कैसे, डायमेंशन की मेथड से। इस पे डिपेंड कर रहा है तीनों पे, तीनों का कुछ ना कुछ पावर बिठा देना, एक कांस्टेंट डाल देना, उसके बाद सबका डायमेंशन फॉर्मूला लिख देना, फिर एम को एक जगह कर देना, एल को एक जगह, टी को एक जगह, जो डायमेंशन होंगे उसको इक्वेट कर देना, ए बी सी आपस में सॉल्व करके ए बी सी निकाल कर वापस पुट कर कर फोर्स बना देना, और कांस्टेंट तो एक्सपेरिमेंट के थ्रू साइंटिस्ट जो बताते हैं उसको रख देना। तो फॉर्मूला रट जाओ, six pi eta R V, this is the formula of the viscous force acting on the spherical body when it falls, when it immerses in viscous liquid. हम बेटा इस वीडियो में यहीं पे हम एंड करेंगे, क्योंकि मैंने आपको एक वीडियो में एक टॉपिक पढ़ाने का कमिटमेंट किया है, चाहे वीडियो छोटी हो या बड़ी हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक आप वीडियो को देखो, पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब, चैनल नहीं किया तो कर लो और आगे भी शेयर करो। ओके बेटा, टेक केयर, बाय।